आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही मज़ेदार स्नैक्स। हम लोग गोभी मंचूरियन, आलू मंचूरियन तो खाते ही हैं, लेकिन आज मैं आपके लिए Maggi manchurian की रेसिपी लेके आई हूँ। ये बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में, बच्चे को भी बहुत ही पसंद आएगी। तो चलिए आज के मंचूरियन की रेसिपी शुरू करते हैं। मैं यहाँ पैन में वन ग्लास पानी डाल रही हूँ। पानी को उबाल आने देंगे। अभी उबाल आ चुकी है। तो इसमें ये तीन मैगी को मैं तोड़ के डाल रही हूँ। पानी के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। उसको चार से पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। अभी आप देख सकते हो ये पक चुकी है। तो अभी गैस का फ्लेम ऑफ करके इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। मैगी हमारा ठंडा हो गया है तो इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। अब इसमें ये कटा हुआ Carrot है, कटा हुआ Onion और कटा हुआ कुछ Cabbage है, उसको डाल देंगे। आप चाहे तो इसमें सिर्फ Carrot और Onion डाल सकते हो। यहाँ मैंने सारे डाल दिया है। इसमें मैंने चार से पाँच हरी मिर्च, अदरक, लहसुन और काली मिर्च को दरदरा कूट लिया था, उसमें 1 टेबल स्पून डाल देंगे। छः से सात टेबल स्पून Corn flour डाल देंगे। 2 tbsp Maida डाल रही हूँ। टेस्ट के अनुसार नमक डाल दीजिए। 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, दो मैगी मसाला काट के मैंने ये डाल रही हूँ। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी इसमें थोड़ा सा और Corn flour चाहिए तो मैं और ऐड कर रही हूँ। मिक्स करेंगे। 2 टेबल स्पून Tomato sauce डाल रही हूँ। आप चाहे तो शेजवान चटनी डाल सकते हो। इसमें मैं थोड़ा सा ही पानी ऐड कर रही हूँ, ज़्यादा गीला डोल नहीं चाहिए। अभी हमारा डो बन के रेडी हो गया है। अब मंचूरियन बॉल्स बना लेंगे। कुछ मैगी को मैंने क्रॉस करके रखी थी, उसमें ये बॉल्स को कट कर लेनी है। उसे क्या होगा कि हमारा मंचूरियन अच्छा क्रिस्पी बनेगी। एक मंचूरियन बॉल्स बन के अभी रेडी हो गया है। इसी तरह हमको सारी मंचूरियन बॉल बना के रेडी करनी है। हमारा सारी बॉल्स बन के रेडी हो गया है। यहाँ मैंने कढ़ाई में ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था, अच्छे से गर्म हो गया है। तो एक एक करके हम सारे बॉल्स को डाल देंगे।
एक साइड से उसको पकने देंगे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम में ही रखना है। ज़्यादा हाई रखोगे तो ये ऊपर क्रिस्पी हो जाएगा, अंदर कच्चा रह जाएगी। अभी आप देख सकते हो इसका कलर थोड़ा चेंज हो गया है। हमारे बॉल्स अभी गोल्डन ब्राउन हो गया है, तो इसका अभी हम निकाल देंगे। यहाँ मैंने सारे बॉल्स निकाल दिया है। दोबारा मैगी बॉल डाल देंगे। थोड़ा सा चला लेते हैं। अभी आप देख सकते हो ये गोल्डन ब्राउन हो गया है, इसको भी अभी निकाल देंगे। हमारे सारे बॉल्स फ्राई हो चुकी है। अभी सेम कढ़ाई में मैं थोड़ा सा ऑयल डालूँगी। ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। अब इसमें चॉप किया हुआ कुछ गार्लिक है और तीन से चार हरी मिर्च को काट के डाल रही हूँ। थोड़ा सा पका लेंगे, चलाते रहेंगे उसको। अब थोड़ा सा ये पक चुकी है तो इसमें अब हम ये दरदरा पिसा हुआ पेस्ट डाल देंगे, मिक्स करेंगे, इसको भी अच्छे से पकने देंगे। अब ये थोड़ा सा पक चुकी है तो इसमें ये कटा हुआ Capsicum और कटा हुआ प्याज को डाल देंगे, मिक्स करेंगे। चार से पाँच मिनट के लिए उसको ऐसे ही ओपनली फ्राई करेंगे। टेस्ट के अनुसार नमक डाल दीजिए, अच्छे से मिक्स करेंगे। मुझे यहाँ फ्राई करते हुए चार से पाँच मिनट हो गया है। अब इसमें चार से पाँच टेबल स्पून Tomato sauce ऐड करेंगे। आपको जितना सॉस पसंद है आप उतना ही डाल सकते हो। Half table spoon soya sauce डाल देंगे। चिली सॉस भी 2 tbsp डालेंगे। अभी सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। दो से तीन मिनट के लिए उसको पकानी है। अभी पक चुकी है तो इसमें 1 tbsp मैंने Corn flour को एक थोड़ा सा पानी में मिक्स किया था, उसको डाल रही हूँ। थोड़ा सा पका लेंगे, थोड़ा सा मैं पानी ऐड कर रही हूँ, मिक्स कर लेंगे। इसमें पानी सूख गया है, ये मैगी बॉल्स अभी डाल देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। मंचूरियन को तीन से चार मिनट के लिए पका लेनी है। अभी आप देख सकते हो इसका कलर थोड़ा चेंज हो गया है। हमारा मंचूरियन बनके रेडी हो गया है। अब गैस का फ्लेम ऑफ करके एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे।
ये मंचूरियन की रेसिपी बहुत ही यम्मी लगती है। आप ये रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिए, आपको बहुत ही पसंद आएगी। आप देख सकते हो इसका लुक कितना अच्छा दिख रहा है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरी वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। पास में बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करिए, उससे मेरी वीडियो की सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।